नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अतुल और ये है noise colorfit caliber जो हाल ही में लॉन्च हुई है फ्लिपकार्ट पे और आपको मिलती है केवल वन ट्रिपल नाइन में। तो 2000 के प्राइस के अंडर में ये लॉन्च हुई है और इसमें जो फीचर्स है काफ़ी ढेर सारे फीचर्स इसमें आपको मिल जाते हैं और ख़ास करके इसमें जो टेम्परेचर सेंसर है जिसकी मदद से आप बॉडी टेम्परेचर को Measure कर सकते हो। इसके अलावा इसमें है 60 स्पोर्ट्स मोड। और बात करेंगे दूसरे खास फीचर्स की तो इसमें है 1.69 इंच का T F T L C D display, two forty into two eighty pixel resolution. इसके अलावा हार्ट रेट है, S P O two, calls and S M S quick reply है। 5 क्विक रिप्लाई आपको मिलेंगे कॉल और एस एम एस के आने पर, आप किसी को भी सेंड कर सकते हो। और ये जो फीचर है केवल एंड्रॉयड फ़ोन में ही काम करता है, आईफोन में ये काम नहीं करेगा। 60 स्पोर्ट्स मोड है तो ढेर सारे आपको स्पोर्ट्स मोड मिल जाएंगे। 15 डे बैटरी लाइफ है, हालांकि यहाँ पे लिखा गया है 15 दिन का बैटरी बैकअप मिलेगा, लेकिन ये आपके यूसेज पर डिपेंड करता है कि आप किस तरीके से यूज़ करते हो अपनी वॉच को। I P sixty eight waterproof है और ये है स्ट्रेस मॉनिटर के साथ, तो इसमें आप स्ट्रेस भी Measure कर सकते हो। तो कई सारे फीचर्स आपको इसमें मिल जाते हैं। तो हम करने वाले हैं इसका फुल सेटअप, देखेंगे क्या क्या फीचर्स और सेटिंग्स आपको इस वॉच में मिल जाती है, किस तरीके से आपको सेटअप करना है, और फिर देखेंगे लास्ट में इसका Review कि क्या वाकई आपको इस वॉच को प्रीफर करना चाहिए। तो सबसे पहले हम करेंगे इसकी Unboxing और करेंगे फिर इसका फुल सेटअप। दोस्तों बॉक्स में आपको मिलती है इतनी चीज़ें, ये है यूज़र मैनुअल और ये है वारंटी कार्ड। वारंटी किस तरीके से आपको एक्टिवेट करनी है मैं आपको बताऊंगा इस वीडियो में। इसके अलावा ये है नॉइज़ के स्टिकर्स, ये है चार्जर जिसके जरिए आप अपनी वॉच को चार्ज कर सकते हो। चार्ज करने के लिए आप 5 वोल्ट, 10 वोल्ट या फिर 15 वोल्ट का जो चार्जिंग अडाप्टर है उसका यूज़ कर सकते हो, या फिर आप अपने पीसी या लैपटॉप का जो यूएसबी पोर्ट है उससे भी चार्जिंग कर सकते हो। जितना स्लो चार्ज करोगे आपकी वॉच को उतना अच्छा होता है आपके वॉच के बैटरी लाइफ के लिए। इसके अलावा इसे चार्ज करने के लिए लगते हैं 2 घंटे, तो पहली बार जब आप इसे यूज़ करोगे तो उससे पहले आपको 2 घंटे इसे चार्ज करना है, फुल चार्ज करना है, उसके बाद ही आपको उसे स्विच ऑन करना है, फिर आप उसे यूज़ कर सकते हो। और ये आपको 15 दिन का बैटरी बैकअप दे देगा ऐसा लिखा हुआ है, लेकिन ये मैक्सिमम आपको 10 दिन का बैटरी बैकअप देगा। ये आप पे यूसेज पे डिपेंड करता है कि आप किस तरीके से यूज़ करते हो, उसके हिसाब से आपको बैटरी बैकअप मिल सकता है। दोस्तों बात करते हैं इसके Physical Overview की, तो इसमें आपको एक बटन मिलता है जिसमें नॉइज़ की ब्रांडिंग है छोटी सी, और इसमें काफ़ी अच्छा आपको टैक्टाइल फीडबैक मिलता है जब आप इसे प्रेस करते हो। और इसमें एक अच्छी बात यह है कि पूरा जो ये बॉडी मतलब ये जो डिज़ाइन है ये फ्लैट एज है। आप देखोगे चारों साइड से फ्लैट एज, तो यहाँ पे कोई भी कर्व नहीं है डिस्प्ले पे, पूरी तरह से फ्लैट है, तो काफ़ी अच्छा लगता है, ये दिखने में काफ़ी अच्छी लगती है वॉच। हालांकि इसकी बिल्ड क्वालिटी प्लास्टिक की है, लेकिन फिर भी दिखने में काफ़ी बढ़िया है। और पीछे में हार्ट रेट, SpO2 और ये टेम्परेचर सेंसर भी आपको दिया गया है। जो स्ट्रैप्स है सिलिकॉन के स्ट्रैप्स भी काफ़ी बढ़िया है, आप इन्हें रिमूव भी कर सकते हो। रिमूव करने के लिए जो पिन है आपको उसे खींचना पड़ता है नीचे की ओर इस तरीके से, और बाहर करिए फिर, और इंसर्ट करने के लिए नीचे की ओर आपको अलाइन करना है होल में, फिर ऊपर से खींचिए इसे।
और फिर ऊपर के होल में भी आपको इसे इंसर्ट कर देना है इस तरीके से। दोस्तों वॉच को स्विच ऑन करने के लिए आपको बटन पे लॉन्ग प्रेस करके रखना है और वॉच स्विच ऑन हो चुकी है। और उसे यूज़ करने के लिए आपको इसे पेयर करना पड़ेगा ऐप के साथ। तो हम अब इसे पेयर करेंगे। दोस्तों इस वॉच को पेयर करने के लिए आपको अपने फ़ोन में एक ऐप को डाउनलोड करना पड़ता है जिसका नाम है Noise Fit health and fitness. इसे डाउनलोड कर लीजिए। फिर आपको इसे ओपन करना है, टिक करना है, एग्री करना है। यहाँ पे आपको मिलेंगे तीन ऑप्शन। पेयर डिवाइस मतलब आपको लॉगिन या साइन अप करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, आप डायरेक्टली बिना लॉगिन साइन अप किए पेयर कर सकते हो डिवाइस को, या फिर आपको लॉगिन करना पड़ेगा या फिर साइन अप। पहली बार अगर आप यूज़ करते हो नॉइस ऐप को तो आपको साइन अप करना है। अगर आप पहले कर चुके हो इसे यूज़ तो आपको लॉगिन करना है, और अगर आपको कोई भी लॉगिन साइन अप नहीं करना है तो आपको फिर पेयर डिवाइस करना है। लेकिन अगर आप बिना लॉगिन साइन अप के करोगे तो आपका डेटा सेव नहीं रहेगा। अगर आप अपने वॉच को रिसेट करते हो, अगर आप अपने ऐप को डिलीट करते हो तो आपका पूरा डेटा इरेज हो जाएगा। इसलिए अगर आप चाहते हो आपका डेटा सिंक रहे, सेव रहे, तो आपको लॉगिन या साइन अप करना है। मेरा पहले से अकाउंट है तो मैं लॉगिन करूंगा, और आप फेसबुक, गूगल या फिर किसी भी ईमेल से लॉगिन या फिर साइन अप कर सकते हो। तो मैं गूगल से करूंगा। फिर आपको करना है अलाउ, फिर करिए pair device while using the app, okay, और आपको colorfit caliber मिल जाएगा। आपको उस पर टैप करना है। आपकी वॉच पे एक कंफर्मेशन मैसेज आएगा, आपको उसे टिक करना है। यहाँ पे वॉच पेयर हो चुकी है। अब आपको करना है गेट स्टार्टेड। आपको वेट करना है, सिंकिंग होने देना है। तो सबसे पहले हम जाएंगे सेटिंग्स में और आप अपना जो प्रोफाइल है उसे चेंज कर सकते हो। आपको प्रोफाइल पर टैप करना है और यहाँ पे आप अपना DOB, unit system, height, weight, step length, sleep goal, step goal, calorie goal, distance goal को चेंज कर सकते हो। आपको एडिट पे टैप करना है और आप सभी चीज़ों को चेंज कर सकते हो अगर आपको चेंज करना हुआ तो। फिर इसके बाद आपको करना है वारंटी को रजिस्टर, तो आपको इस पर टैप करना है Warranty Registration को। और फिर आपने कहाँ से ये वॉच को ख़रीदा है, अमेजोन या फ्लिपकार्ट, आपको चूज़ करना है। सीरियल नंबर आपको एंटर करना है या फिर आप स्कैन करके भी कर सकते हो, तो आपको स्कैन पर टैप करना है, अलाउ कीजिए। और बॉक्स पे एक सीरियल नंबर होगा, ये रहा एस एन लिखा होगा, उसे आपको स्कैन करना है। तो स्कैन हो चुका है। तो सीरियल नंबर स्कैन होके यहाँ पे एंटर हो चुका है। फिर आपको करना है सबमिट। तो वारंटी एक्टिवेट हो चुकी है। अब हम आगे बढ़ेंगे और जो कनेक्टेड डिवाइस है colorfit caliber, यहाँ पे आपको बैटरी परसेंट शो होगा 87%, जो भी आपका होगा वो आपको इस पर टैप करना है। और सबसे पहले आपको अपडेट है कि नहीं अवेलेबल उसे चेक करना है, तो आपको चेक फॉर अपडेट पे टैप करना है। अपडेट अगर अवेलेबल होगा तो आप यहाँ से उसे डाउनलोड कर सकते हो। अभी हालांकि अपडेट अवेलेबल नहीं है।
अब हम आगे बढ़ेंगे और सबसे पहला ऑप्शन है इसमें आइडल अलर्ट। इसका मतलब है कि मान लो आप किसी पर्टिकुलर टाइम पीरियड के लिए बिना किसी एक्टिविटी किए ऐसे ही बैठे हुए हो तो आपको एक्टिविटी करने के लिए एक रिमाइंडर आता है। आपको इस पर टैप करना है, इसे ऑन करना है। हर कितने घंटे के बाद ये रिमाइंडर आना चाहिए, तो आप यहाँ पे फ्रीक्वेंसी को जो टाइम है वो सिलेक्ट कर सकते हो। इसके बाद कितने टाइम से लेकर कितने टाइम के बीच में रिमाइंडर काम करना चाहिए, आपको यहाँ पे start time end time select करना है और करना है अपडेट। तो हर एक घंटे के बाद आपको रिमाइंडर आएगा अगर आपने कोई भी एक्टिविटी नहीं की तो। आगे है ऑटो हार्ट रेट मॉनिटर। तो इसमें हार्ट रेट तो आपको मिल जाता है, लेकिन आप उसे 24/7 ऑटोमेटिकली भी रख सकते हो। तो इसे आपको ऑन करना है, अपने आप जो हार्ट रेट होगा Measure होता रहेगा। और अगर आपका हार्ट रेट मान लो मैंने 160 किया है, तो अगर 160 के ऊपर जाता है तो मुझे अलर्ट आएगा कि आपका हार्ट रेट 160 के ऊपर पहुंच चुका है। लेकिन अगर आप ऑटो पे रखते हो तो उससे बैटरी ज़्यादा यूज़ होगी, इसलिए आप ऑटो पे ना रखो तो अच्छा रहेगा। फिर आप जब चाहे तब वॉच से ही जो हार्ट रेट है उसे Measure कर सकते हो। लेकिन फिर भी अगर आपको ऑटो करना हो तो आप कर सकते हो। अगर आपको चार्जिंग करने की कोई प्रॉब्लम नहीं है बार बार तो आप उसे यूज़ कर सकते हो। गूगल फिट, तो आप जो ये ऐप है उसका जो डेटा है गूगल फिट से भी सिंक कर सकते हो। आपको इसे ऑन करना है। तो अब जो ऐप का डेटा है गूगल फिट ऐप से सिंक हो चुका है। जो भी डेटा आपको इस ऐप में मिलेगा वही सेम डेटा आपको गूगल फिट में भी मिल जाएगा। आगे है रैपिड आई मूवमेंट। तो जब भी आप सोते हो तो सोते हुए आपकी पलकें झपकती है, जिसे कहते हैं ड्रीमिंग स्टेज। जब आप सपने देख रहे होते हैं ऐसा होता है। तो अगर आपको इसे भी Measure करना हुआ स्लीप ट्रैकिंग में तो आप इसे भी ऑन कर सकते हो। तो जब भी आप स्लीप ट्रैकिंग का यूज़ करोगे, आपने रैपिड आई मूवमेंट कितने मिनट के लिए किया है, कितने घंटे के लिए किया है, वो भी Measure होगा, जिसे रैम भी कहते हैं। आगे जाएंगे तो आगे है ड्रिंक वाटर रिमाइंडर। तो आपको पानी पीने का भी रिमाइंडर मिल जाता है, आपको इसे ऑन करना है। हर कितने घंटे के बाद आपको पानी पीने का रिमाइंडर आना चाहिए, आप यहाँ पे टाइम सेट कर सकते हो। और कौन से टाइम से लेकर कौन से टाइम के बीच में ये अलर्ट आना चाहिए, रिमाइंडर आना चाहिए, आपको टाइम सेट करना है और करना है अपडेट। आगे बढ़ेंगे, आगे है सेट डिवाइस टाइम। आप तीन तरीके से डिवाइस टाइम को सेट कर सकते हो। एक तो होता है टाइम फॉर्मेट, मतलब 12 आवर या फिर 24 आवर। आप जो फॉर्मेट में टाइम शो करना चाहते हो आपकी वॉच में, उस टाइम फॉर्मेट को आप चूज कर सकते हो। मैंने 12 आवर किया है, ठीक है। इसके अलावा आपके फ़ोन में जो टाइम शो हो रहा है, आप अगर सेम वही टाइम शो करना चाहते हो तो आप ऐसा भी कर सकते हो। तो आपको इस पे सिंक डिवाइस टाइम पे टैप करना है। यहाँ पे जो टाइम शो हो रहा है फ़ोन में वही सेम टाइम आपके वॉच में भी शो होगा। फिर आगे है कैमरा शटर। तो आप कैमरा को कंट्रोल कर सकते हो अपनी वॉच से। तो यहाँ पे आपको परमिशंस को अलाउ करना है और आपको अपनी वॉच को शेक करना है इस तरीके से। शेक करोगे तो फोटो कैप्चर हो जाएगी, आप देख पा रहे हो, और फोटो कैप्चर हो चुकी है। आप कैमरे को यहाँ से रोटेट भी कर सकते हो, आपको शेक करना है और फोटो कैप्चर हो जाती है।
बैक आइए, फिर आगे है बॉडी टेम्परेचर यूनिट। आपको बॉडी का टेम्परेचर कौन से यूनिट में मेजर करना है, तो यहाँ पे आपको मिलेंगे दो ऑप्शन, सेल्सियस और फ़ारेनहाइट। लेकिन मेरे फ़ोन में ये लोड नहीं हो रहा है, तो आपके फ़ोन में अगर लोड होता है तो आपको फ़ारेनहाइट चूज़ करना है, एफ वाला चूज़ करना है, क्योंकि मोस्ट ऑफ जो लोग होते हैं बॉडी टेम्परेचर फ़ारेनहाइट में मेजर करते हैं। और जो भी आपका टेम्परेचर होगा फ़ारेनहाइट में वो 99 से नीचे होना चाहिए, जो नॉर्मल होता है। आगे है फाइंड डिवाइस। अगर आप इस पर टैप करोगे तो आपकी वॉच का डिस्प्ले ऑन होगा और वो वाइब्रेट करने लगेगी। तो आप देखोगे डिस्प्ले ऑन हो चुका है और वाइब्रेट कर रही है, इसे कहते हैं फाइंड डिवाइस। फिर आगे है वेदर सेटिंग्स। तो आपको अगर वेदर देखना हुआ अपनी वॉच में तो आपको इसे ऑन करना है। लोकेशन यहाँ पे ऑटोमेटिकली आ जाएगा, लोकेशन आ चुका है और आप जो वेदर है अपनी वॉच में देख सकते हो बाद में। आगे है नोटिफिकेशंस एंड अलर्ट्स। तो अगर आपको एसएमएस, कॉल, किसी भी ऐप के मैसेज देखने हुए तो आपको इस पर टैप करना है, इसे अलाउ करना है, एस कीजिए। नॉइस फिट ऐप को टिक कीजिए, अलाउ कीजिए, बैक आइए, फिर वापस इसे ऑन कीजिए, एसएमएस को भी ऑन कीजिए, अलाउ कीजिए, कॉल अलर्ट को भी ऑन कीजिए, अलाउ कीजिए। सभी परमिशंस को आपको अलाउ करना पड़ेगा, तब जाके जो कॉल्स और मैसेज है वो शो करेंगे। तो यहाँ पे आपको मिलेंगे WhatsApp, LinkedIn, Instagram, FB Messenger, Skype, Twitter, Facebook, Viber, Gmail, Outlook, Snapchat, Telegram, Pinterest. और जो ऐप आप यूज़ नहीं करते आपको उसे इनेबल नहीं करना है। और जिन ऐप्स की आपको नोटिफिकेशन देखनी हुई अपनी वॉच में, उन्हीं ऐप्स को आपको सिलेक्ट करना है। सभी ऐप्स को सिलेक्ट करने की जरूरत नहीं। जितनी ज़्यादा नोटिफिकेशन आएगी उतनी ज़्यादा बैटरी यूज़ होगी। दोस्तों अब देखते हैं अगर आपको कोई भी कॉल आता है तो किस तरीके से शो होगा आपकी वॉच पे। तो आप देख सकते हो कॉल आ चुका है, यहाँ पे इस तरीके से शो होता है। कॉन्टैक्ट का नाम या नंबर शो होगा। यहाँ से आप एंड कर सकते हो कॉल को, यहाँ से आप साइलेंट भी कर सकते हो। आप देखोगे कॉल साइलेंट हो चुका है, फ़ोन में भी और वॉच में भी। और इसके अलावा आप यहाँ पे क्विक रिप्लाई भी सेंड कर सकते हो। आपको एरो के बटन पे टैप करना है और यहाँ पे आपको मिलेंगे पांच क्विक रिप्लाई जो आपने सेट किए हैं। और आपको कौन सा सेंड करना है तो आपको एरो के बटन पे टैप करना है और यहाँ से क्विक रिप्लाई सेंड हो जाएगा। दोस्तों अब देखते हैं अगर आपको कहीं भी एसएमएस आता है तो किस तरीके से शो करेगा। तो एसएमएस आ चुका है, आप उसे रीड कर सकते हो, लेकिन ज़्यादा समय के लिए होता नहीं है। डिस्प्ले इसका ऑन भी हो जाता है, वाइब्रेट भी करती है वॉच, लेकिन ज़्यादा समय के लिए आपको एसएमएस देखने नहीं मिलता। तो आप क्या करोगे, आपको स्वाइप डाउन करना है और यहाँ पे आपको मिल जाएगा ओ एसएमएस या मैसेज। फिर आपको उस पर टैप करना है और आप उसे पढ़ सकते हो डिटेल में, कहाँ से मैसेज आया है, आपको उसका कॉन्टैक्ट का नाम या नंबर भी शो करेगा। और आप जैसे स्वाइप अप करोगे तो आप यहाँ से उसे क्लियर कर सकते हो या फिर आप अभी भी क्विक रिप्लाई सेंड कर सकते हो। मतलब आप जब चाहे तब उसे पढ़िए और जब चाहे तब आप उस एसएमएस को क्विक रिप्लाई सेंड कर सकते हो। तो आपको इस पर टैप करना है एरो के बटन पे और फिर आप यहाँ से क्विक रिप्लाई सेंड कर सकते हो। आपको जो सेंड करना है वो मुझे करना है ये वाला, तो इस पर टैप कीजिए और ये वाला जो क्विक रिप्लाई होगा सेंड हो जाएगा। दोस्तों अब देखते हैं अगर आपको कहीं भी व्हाट्सएप से मैसेज आता है तो किस तरीके से शो करेगा।
व्हाट्सएप से मैसेज आ चुका है, वॉच जो है वाइब्रेट भी हुई है, लेकिन डिस्प्ले इसका ऑन हुआ नहीं है। तो एसएमएस में डिस्प्ले ऑन होता है, लेकिन किसी भी दूसरे ऐप के लिए डिस्प्ले ऑन होता नहीं है। तो अगर आपको देखना हुआ तो इस पर टैप कीजिए, प्रेस कीजिए और स्वाइप डाउन कीजिए। ये रहा व्हाट्सएप का मैसेज, आप इसे पढ़ सकते हो और यहाँ से आप उसे क्लियर भी कर सकते हो। तो एक एक मैसेज को आप इस तरीके से क्लियर भी कर सकते हो स्वाइप डाउन करने के बाद। इसके अलावा अगर आपको सभी नोटिफिकेशन को क्लियर करना है एक साथ, तो आपको ऊपर में क्लियर ऑल करना है। यह रहा क्लियर ऑल का ऑप्शन, ऊपर में सभी नोटिफिकेशन क्लियर हो जाएंगे। आप एक साथ यहाँ पे 10 नोटिफिकेशन को देख सकते हो। तो यहाँ पे 10 नोटिफिकेशन शो होती है और आपको क्लियर ऑल करना है तो आप क्लियर ऑल कर सकते हो। आगे है माई अलार्म्स, तो आप यहाँ से अलार्म्स को सेट कर सकते हो। आप एक साथ यहाँ पे 5 अलार्म को सेट कर सकते हो। आपको ऐड न्यू पे टैप करना है, टाइम सेट करना है, A M P M set करना है, कौन से डे पे ये अलार्म प्ले होना चाहिए, डे को सिलेक्ट करना है, उसके बाद करना है सेव अलार्म। और अगर आपको किसी भी अलार्म को डिलीट करना हो तो आपको लॉन्ग टैप करना है और फिर आप यहाँ से टिक करके उसे रिमूव कर सकते हो। आगे है हैंड वॉश, तो आपको यहाँ पे हैंड वॉश के लिए भी रिमाइंडर मिल जाता है, तो आपको इसे इनेबल करना है। हर कितने घंटे के बाद हैंड वॉश का रिमाइंडर आना चाहिए, आपको यहाँ पे फ्रीक्वेंसी को सेट करना है और फिर यहाँ पे कौन से टाइम से लेकर कौन से टाइम के बीच में ये आना चाहिए रिमाइंडर, आपको टाइम सेट करना है और अपडेट करना है। आगे है माई रिमाइंडर्स, तो यहाँ पे आप अपने जो रिमाइंडर्स है वो ऐड कर सकते हो। मतलब किसी का बर्थडे, किसी की एनिवर्सरी, कोई मीटिंग, तो कोई भी जो भी आपको चीज़ें याद रखनी है उसे आप यहाँ पे ऐड कर सकते हो। आपको माई रिमाइंडर्स पे टैप करना है, आप एक साथ यहाँ पे 5 रिमाइंडर को सेट कर सकते हो। तो आपको ऐड न्यू करना है। मान लो मुझे यहाँ पे किसी का बर्थडे के लिए जो रिमाइंडर है वो ऐड करना है, तो मैं यहाँ पे लिखूंगा बर्थडे, डेट सिलेक्ट करूँगा, इसके अलावा ओके करूँगा और बाद में जो टाइम है वो भी आप यहाँ पे चूज़ कर सकते हो। ओके कीजिए, सेव कीजिए और जो भी रिमाइंडर आप यहाँ पे ऐड करोगे आपके वॉच में भी शो करेगा और जब ये टाइम और डेट आएगा रिमाइंडर का, आपको अलर्ट आएगा आपकी वॉच में। फिर आगे है क्विक रिप्लाई का ऑप्शन, तो आप कॉल और एसएमएस के लिए क्विक रिप्लाई सेंड कर सकते हो। यहाँ पे आपको बाय डिफॉल्ट 5 क्विक रिप्लाई मिल जाएंगे, आप इन्हें चेंज कर सकते हो। आपको करना है एडिट, यहाँ से पहले आपको रिमूव करना पड़ेगा अगर आपको ऐड करना हो तो, तो आपको माइनस के साइन पे टैप करना है और ये रिमूव हो जाएगा। अगर आपको ऐड करना है तो ऐड कीजिए और आप अपने हिसाब से कोई भी जो क्विक रिप्लाई है उसे ऐड कर सकते हो, जैसे कि I will call you later. फिर सेव कीजिए। इसके बाद आप इन्हें ऊपर नीचे भी कर सकते हो, तो आपको 3 बार जो है उस पर लॉन्ग टैप करना है और ऐसे ड्रैग करना है, आप इन्हें ऊपर नीचे भी कर सकते हो और आपको करना है डन। तो 5 क्विक रिप्लाई आपको शो करेंगे जब भी आपको कोई एसएमएस या फिर कॉल आएगा तब। फिर इसके बाद लास्ट में है वर्ल्ड क्लॉक का ऑप्शन, तो आप यहाँ पे किसी भी 5 सिटीज़ का जो टाइम है उसे ऐड कर सकते हो। जैसे आपको ऐड करना है, मान लो आपको करना है टोक्यो, तो टोक्यो करिए। फिर इसके बाद आपको उस पर टैप करना है, टोक्यो हो गया। इसके बाद ऐड कीजिए वेलिंगटन, तो इस तरीके से आप पांच सिटीज़ को ऐड कर सकते हो। उनका टाइम आपको शो करेगा कि दुनिया के इन शहरों में क्या टाइम चल रहा है। आपको डन करना है। आप इसे रिमूव भी कर सकते हो माइनस के साइन पर टैप करके, या फिर आप इन्हें ऊपर नीचे भी कर सकते हो इस तरीके से, और आपको डन करना है। बैक आइए और यहाँ से आप अपने वॉच को अनपेयर भी कर सकते हो। दोस्तों अब देखते हैं आपको किस तरीके से वॉच फेस को ऐड करना है। तो आपको बैक आना है और यहाँ पे आपको मिलेगा वॉच फेस का एक सेपरेट ऑप्शन, आपको इस पर टैप करना है और ये रहा वॉच फेस का ऑप्शन। आप यहाँ से 140 जितने वॉच फेस को डाउनलोड करके अप्लाई कर सकते हो, या फिर आप अपने खुद की फोटो भी ऐड कर सकते हो। अगर आपको किसी भी वॉच फेस को डाउनलोड करना हुआ तो आपको उस कैटेगरी को ओपन करना है मोर पे टैप करके। फिर मान लो आपको ये वाला ऐड करना है तो आपको उस पर टैप करना है, करिए अपडेट वॉच फेस। दोस्तों वॉच फेस अपडेट हो चुका है, आप देखोगे ये वाला वॉच फेस यहाँ पे अप्लाई हो चुका है। इसके अलावा आप अपने खुद के ही भी फोटो यहाँ पे सेट कर सकते हो। आपको बैक आना है और सबसे ऊपर में होगा कस्टम का ऑप्शन, यहाँ पे लिखा होगा लेट्स गो, आपको लेट्स गो पे टैप करना है। तो लेट्स गो पे टैप करिए। आप तीन तरीके से उसे सेट कर सकते हो, टाइम ऊपर रहेगा, टाइम नीचे रहेगा, या फिर टाइम राइट कॉर्नर में रहेगा। तो आपको टाइम ऊपर करना है तो आपको इसे सिलेक्ट करना है। फिर आपको गैलरी को ओपन करना है और जो फोटो आपको सेट करनी है उसे ओपन करिए। मान लो आपको ये वाली फोटो ऐड करनी है तो इस पर टैप कीजिए और आप इसे जूम इन जूम आउट कर सकते हो अपने हिसाब से इस तरीके से। और फिर आपको करना है टिक पे टैप, तो इस तरीके से यहाँ पे शो होगा। और आप जो टेक्स्ट का कलर है उसे भी चेंज कर सकते हो, आपको कौन से कलर में शो करना है, टाइम का कलर उसे आपको सेट करना है और करना है अपडेट वॉच फेस। तो मैंने जो फोटो सेट की थी वो फोटो का वॉच फेस यहाँ पे अप्लाई हो चुका है, आप यहाँ पे देख सकते हो। बैक आइए तो इस तरीके से आप वॉच फेस को अप्लाई कर सकते हो। इसके बाद हम जाएंगे समरी में। तो समरी में आपको सबसे पहले ऊपर में मिलता है चैलेंजेस का ऑप्शन, लेकिन आप ऐसे स्वाइप डाउन करके भी इसे रिफ्रेश कर सकते हो ताकि आपका जो डेटा है वॉच में यहाँ पे सिंक हो जाए। चैलेंज में होता है इस महीने का चैलेंज, तो इस महीने कौन सा चैलेंज चल रहा है आपको इस पर टैप करना है। तो ये है एन यू ईयर चैलेंज इस महीने के लिए, तो ये अब चल रही है। आपको टोटल डिस्टेंस 100 किलोमीटर कवर करना है इतने तारीख से लेकर इतने तारीख के बीच में। कितने पार्टिसिपेंट हैं आप यहाँ पे देख सकते हो। अगर आपका 3 नंबर आता है, मतलब 1 2 3 में अगर आप आते हो तो आपको प्राइस मिलेगा, ये दिया है यहाँ पे, और आप यहाँ से ज्वाइन कर सकते हो। दोस्तों फिर बैक आने के बाद आपको यहाँ पे मिलता है आज का रिकॉर्ड। ये है डिस्टेंस, तो आपने आज कितना डिस्टेंस कवर किया है, कितने स्टेप्स आप चले हो, कितनी किलो कैलोरी बर्न हुई है, आप यहाँ पे देख सकते हो। डिटेल में अगर आपको देखना हुआ तो ये है स्टेप्स काउंट, आप यहाँ पे आज का रिकॉर्ड चेक कर सकते हो। ये है day wise, week wise, month wise, year wise, और आप यहाँ से ईयर या फिर मंथ या फिर वीक चेंज कर सकते हो इस पर टैप करके।
और इसके अलावा अगर आप देखोगे आपने कितने स्टेप्स चले हैं अब तक, कितनी किलो कैलोरी बर्न की है, कितना डिस्टेंस कवर किया है, आप ग्राफ पे टैप करके भी चेक कर सकते हो कितने बजे आपने कितना स्टेप्स काउंट किया था। इसके अलावा आगे है स्लीप आवर्स, तो आप यहाँ पे अपनी स्लीप डेटा चेक कर सकते हो, कितने घंटे आप सोए थे, स्टार्ट टाइम एंड टाइम कितना था, deep sleep, light sleep, awake कितने घंटे के लिए आप थे, रेम कितने मिनट या कितने घंटे के लिए था, आप यहाँ पे चेक कर सकते हो। ग्राफ वाइज शो करेगा। अगर आप स्लीप डेटा रिकॉर्ड करते हो तो आप day wise, week wise, month wise, year wise check कर सकते हो। और आप यहाँ पे जो डेट या वीक या मंथ है उसे भी चेंज कर सकते हो। आगे है डिस्टेंस, तो आपने आज कितना डिस्टेंस कवर किया है, ये है day wise, week wise, month wise, year wise, आप चेंज कर सकते हो उस डेट को, ईयर को, मंथ को। इसके अलावा आप यहाँ पे देखोगे डिस्टेंस, किलो कैलोरी और स्टेप्स। इसके अलावा आप अगर ग्राफ पे टैप करोगे तो आपने कितने बजे कितना डिस्टेंस कवर किया था। फिर आगे हार्ट रेट, तो आपने अगर हार्ट रेट मेजर किया होगा तो आप यहाँ पे चेक कर सकते हो, ये है day wise, week wise, month wise, year wise. और अगर आप देखोगे आपने कितने बजे कितना हार्ट रेट मेजर किया था, यहाँ पे शो होता है, ग्राफ वाइज भी शो होता है। आप यहाँ पे मैक्सिमम मिनिमम देख सकते हो। फिर आगे है स्ट्रेस काउंट, तो आपने स्ट्रेस मेजर किया होगा अपनी वॉच में तो यहाँ पे शो होगा। एवरेज काउंट कितना है स्ट्रेस का, मिनिमम मैक्सिमम कितना है, 60 के नीचे होना चाहिए। आप day wise, week wise, month wise, year wise check कर सकते हो। और अगर आप ग्राफ पे टैप करोगे तो यहाँ पे कितने बजे आपने मेजर किया था, कितना आया था रीडिंग, यहाँ पे शो करेगा। और नीचे में आपने कितने बजे रिकॉर्ड किया था, कितना आया था, वो सब कुछ यहाँ पे शो करेगा। आगे है S P O two, blood oxygen, तो यहाँ पे भी आपको शो करेगा day wise, week wise, month wise, year wise. और यहाँ पे आपको एवरेज, मिनिमम, मैक्सिमम शो करेगा। ग्राफ पे अगर आप टैप करोगे तो कितने बजे कितना एस पी ओ टू आया था शो करेगा, और आपने जो भी Measure किया अब तक यहाँ पे टाइम के साथ शो करेगा। और फिर लास्ट में यहाँ पे है बॉडी टेम्परेचर, तो ये फ़ारेनहाइट में शो होता है, day wise, week wise, month wise, year wise, तो ये 99 के नीचे ही होना चाहिए। एवरेज आपको शो करेगा, मिनिमम मैक्सिमम शो करेगा। ग्राफ पे टैप करके कितने बजे कितना मेजरमेंट आया था यहाँ पे शो करेगा, और आपने अब तक कितना Measure किया, कितने बजे Measure किया, यहाँ पे सब कुछ शो करेगा। फिर आगे है यहाँ पे एक्टिविटीज़, तो आपने अगर वॉच में कोई भी एक्टिविटी की होगी तो लास्ट में यहाँ पे शो करेगा। वॉकिंग, आउटडोर रनिंग, क्रिकेट, अगर आप उस पर टैप करोगे तो आप उसका डिटेल में रिकॉर्ड चेक कर सकते हो, कितने समय के लिए क्या था, क्या पेस थी आपकी, स्पीड कितनी थी, कैडेंस कितना था, कैडेंस मतलब एक मिनट में आपने कितने स्टेप्स लिए थे, टोटल स्टेप्स कितने थे। आप यहाँ पे मैप देख सकते हो, आपका हार्ट रेट हर मिनट में कैसा था, कैसे चेंज हुआ था, आपका जो कैलोरी थी आपने कितनी बर्न की थी हर मिनट में, आपको यहाँ पे शो करता है। उसी तरीके से अगर आप जाओगे एक्टिविटी में, यहाँ पे सेम वही शो करेगा कि डेट के साथ शो करेगा कि इस दिन के लिए आपने कौन सी एक्टिविटी की है, और यहाँ पे वॉकिंग, आउटडोर रनिंग, क्रिकेट यहाँ पे शो होता है। इस पर अगर आप टैप करोगे तो यहाँ पे वही शो होता है जो हम देख चुके हैं। सब कुछ डिटेल में आप यहाँ पे देख सकते हो, इसे शेयर भी कर सकते हो।
दोस्तों तो ये थे वो Features और सेटिंग्स जो आपको इस ऐप में मिलते हैं। अब हम देखेंगे वॉच में आपको कौन-कौन से Features और सेटिंग्स मिल जाते हैं। दोस्तों वॉच में आपको वॉच फेस अगर चेंज करना हुआ तो आपको लॉन्ग टैप करना है और फिर आपको स्वाइप करना है। इस तरीके से आप वॉच फेस को चेंज कर सकते हो। अगर आपको ये वाला सेट करना है तो आप इस पर टैप कीजिए, ये वाला सेट हो जाएगा। अगर बात करेंगे बटन की तो आप अगर इस पर वन प्रेस करते हो तो आपको यहाँ पे मेनू मिल जाएंगे। आप मेनू में यहाँ पे क्विकली एक्सेस कर सकते हो। वापस अगर आप प्रेस करोगे तो आप जाओगे होम पेज पे। फिर जैसे आप स्वाइप अप करोगे तो यहाँ पे आपको मिलता है क्विक पैनल। यहाँ पे ऊपर में होता है बैटरी परसेंट, फिर ये है पावर सेविंग मोड, जिसके जरिए आप अगर इसे यूज़ करोगे तो आपकी वॉच का डिस्प्ले मतलब ब्राइटनेस उसकी कम हो जाएगी, वाइब्रेशन ऑफ हो जाएगा, तो आप इसे यूज़ कर सकते हो, बैटरी ज़्यादा चलेगी। और जो ये है फाइंड my phone, अगर आप इस पर टैप करते हो तो आपका फ़ोन अगर साइलेंट पे भी होगा तो आपके फ़ोन में रिंग बजेगी। जैसे आप यहाँ पे देखोगे, स्टॉप करने के लिए यहाँ पे टैप करना है। तो ये तब काम आता है जब आप अपने फ़ोन को कहीं पे रख देते हो और भूल जाते हो कहाँ पे रखा है आपने, तब ये काम आएगा। फिर आगे है ब्राइटनेस कंट्रोल, तो आप यहाँ पे 1 2 3 4 5 लेवल तक ब्राइटनेस को एडजस्ट कर सकते हो। ब्राइटनेस इसकी बढ़िया है 5 लेवल पे, तो आउटडोर में भी आपको ज़्यादा परेशानी नहीं होगी। इसके अलावा ये है D N D, do not disturb mode. अगर आप इसका यूज़ करोगे तो कोई भी नोटिफिकेशन, कोई भी कॉल रिमाइंडर, कोई भी वाइब्रेशन में नहीं आएगा, तो आप इसका यूज़ कर सकते हो ताकि आप जब सोते हो तब आप इसका यूज़ कर सकते हो। आगे टॉर्च का ऑप्शन, तो आप यहाँ से टॉर्च को ऑन कर सकते हो इस तरीके से। यहाँ पे आप देख सकते हो ऑन ऑफ। बैक जाना हुआ तो आप इस तरीके से भी बैक जा सकते हो, आपको स्वाइप करना पड़ता है इस तरीके से, ऐसे जैसे आप देखोगे ऐसे करने पर आप बैक जा सकते हो। फिर आगे है सेटिंग्स का ऑप्शन, तो जैसे आप इस पर टैप करोगे सबसे पहला तो ब्राइटनेस जो हम देख चुके हैं, यहाँ से भी आप ब्राइटनेस को कंट्रोल कर सकते हो। फिर आगे है वाइब्रेशन का ऑप्शन, तो आप यहाँ से जो इंटेंसिटी है उसे एडजस्ट कर सकते हो, लो, मीडियम और हाई अपने हिसाब से। फिर आगे है रिस्ट अवेक, अगर आपने इसे ऑन कर दिया तो मान लो आपकी वॉच का डिस्प्ले ऑफ हो जाता है, तो आप अगर अपनी वॉच को ऊपर उठाओगे, टिल्ट करोगे, डिस्प्ले इसका ऑन हो जाएगा। आप देखोगे इस तरीके से डिस्प्ले इसका ऑन हो चुका है, तो इसे कहते हैं रिस्ट अवेक। अगर आपको इसे यूज़ करना है तो यूज़ कर सकते हो। और आपका डिस्प्ले कितने सेकंड के लिए यूज़ होना चाहिए, तो आप यहाँ पे मैक्सिमम 30 सेकंड तक कर सकते हो। जब भी आपकी वॉच ऑन होगी 30 सेकंड तक डिस्प्ले उसका ऑन ही रहेगा। फिर आगे है रिबूट का ऑप्शन, आप यहाँ से अपनी वॉच को रिबूट कर सकते हो, पावर ऑफ कर सकते हो और रिसेट भी कर सकते हो। इसके अलावा अगर आप इस बटन पे लॉन्ग प्रेस करोगे तो आप यहाँ से भी पावर ऑफ, रिबूट और रिसेट कर सकते हो। आप यहाँ पे देख सकते हो। अगर आपको रिबूट करना है तो रिबूट करिए और टिक पे टैप करिए। दोस्तों फिर जैसे आप स्वाइप लेफ्ट करते हो तो यहाँ पे होता है एक्टिविटी पेज, जिसमें है किलो कैलोरी पहले शो होगा, फिर स्टेप्स शो होंगे, फिर आप कितने मिनट तक एक्टिव थे, कितना डिस्टेंस कवर किया है और कितने बार आप खड़े थे, स्टैंड अप थे, यहाँ पे शो करता है। और फिर जैसे आप स्वाइप अप करोगे तो यहाँ पे ग्राफ वाइज शो करता है स्टेप्स, स्टैंडिंग और कैलोरी। फिर जैसे आप करोगे तो आगे है हार्ट रेट, तो आपको यहाँ पे टैप टू Measure करना है और यहाँ से मैक्सिमम मिनिमम Measure हो जाएगा। आप ग्राफ वाइज यहाँ पे चेक कर सकते हो। आगे है स्ट्रेस मेजरमेंट, यहाँ से भी आप स्ट्रेस को Measure कर सकते हो, तो यहाँ पे मिनिमम मैक्सिमम शो करता है और आप ग्राफ वाइज यहाँ पे चेक कर सकते हो।
फिर आगे होता है ब्रीदिंग एक्सरसाइज। आपको यहाँ पे टाइम सेट करना पड़ता है, मोड सिलेक्ट करना पड़ता है, फास्ट, मॉडरेट या स्लो, और फिर आपको करना पड़ता है स्टार्ट। आप यहाँ पे कस्टमाइज तरीके से ब्रीदिंग एक्सरसाइज कर सकते हो और आपको इनहेल एक्सहेल करना है, जैसे बड़ा हो रहा है छोटा हो रहा है उस तरीके से। स्टॉप करने के लिए इस पर टैप करिए। फिर आगे है म्यूजिक का ऑप्शन, तो आपको म्यूजिक प्ले करने के लिए टैप करना है। म्यूजिक प्ले हो चुका है, टाइटल भी शो कर रहा है सॉन्ग का टाइटल। आप नेक्स्ट प्रीवियस कर सकते हो, वॉल्यूम को अप डाउन कर सकते हो। अगर आपके वॉच में म्यूजिक कंट्रोल काम नहीं कर रहा है तो आपको क्या करना है, आपको अपने फ़ोन में म्यूजिक ऐप को ओपन करना है, किसी भी म्यूजिक को प्ले करना है, पॉज करना है, फिर उसे क्लोज करना है, फिर इसके बाद आप प्ले करिए, वो काम करने लगेगा। फिर आपको जाना है होम पेज पे, और अगर आपको जाना हुआ मेन मेनू में तो प्रेस करिए इस पर, मेन मेनू में आ जाओगे। नॉइस हेल्थ, इसमें है एक्टिविटी जो हम देख चुके हैं। इसके बाद है स्लीप डेटा, इसमें आप कितने घंटे सोए थे, deep sleep, light sleep, REM, awake कितने घंटे का था, यहाँ पे आपको शो करेगा ग्राफ के साथ। फिर आगे है एस पी ओ टू, यहाँ से आप एस पी ओ टू को Measure कर सकते हो, मैक्सिमम मिनिमम शो करेगा ग्राफ के साथ। फिर आगे है हार्ट रेट, आप यहाँ से भी Measure कर सकते हो। फिर आगे है टेम्परेचर का ऑप्शन, यहाँ से आप अपने बॉडी के टेम्परेचर को Measure कर सकते हो। आपको सरफेस का भी शो करेगा और ओवरऑल बॉडी का भी शो करेगा। स्ट्रेस मॉनिटर, आप यहाँ से भी स्ट्रेस को Measure कर सकते हो। फिर बैक आने के बाद आगे क्लॉक का ऑप्शन, जिसमें है पहला अलार्म, तो आप यहाँ पे अलार्म देख सकते हो। जो भी आपने अलार्म सेट की है ऐप में उन्हें आप यहाँ पे देख सकते हो। हालांकि आप यहाँ से उन्हें एडिट नहीं कर सकते, ऑन ऑफ भी नहीं कर सकते, लेकिन आप केवल यहाँ पे टाइम और जो डे है उसे देख सकते हो। आगे है स्टॉप वॉच का ऑप्शन, तो आप यहाँ पे स्टॉप वॉच को स्टार्ट कर सकते हो, लैब भी दे सकते हो इस तरीके से। पॉज करिए, रिसेट करिए, बैक आइए। फिर आगे है वर्ल्ड क्लॉक का ऑप्शन, तो हमने जो पांच सिटीज़ को ऐड किया था उनका टाइम आप यहाँ पे चेक कर सकते हो, तो आपको इस पर टैप करना है। और ये है टोक्यो, फिर ये है वेलिंगटन, ये है लंदन, ये है न्यूयॉर्क और ये है दुबई। तो टाइम क्या हो रहा है, कौन सा डे है, यहाँ पे शो करेगा। बैक आइए। फिर आगे टाइमर का ऑप्शन, तो आप यहाँ पे एक से छः मिनट तक स्टार्ट कर सकते हो, या फिर आप अपने हिसाब से चौबीस घंटे तक का भी जो टाइमर है उसे स्टार्ट कर सकते हो। आवर, यह है मिनट और यह है सेकंड। फिर बैक आने के बाद आगे है वर्कआउट का ऑप्शन, जिसमें है सिक्सटी स्पोर्ट्स मोड। इसमें आपको अलग अलग कैटेगरी में मिल जाएंगे अलग अलग स्पोर्ट्स, जैसे है running sports, cycling, indoor sports, outdoor sports, snow sports, ball games, dance sports, combat sports और अदर स्पोर्ट्स। अगर आप जाओगे बॉल गेम्स में तो बॉल गेम्स में है cricket, basketball, badminton, baseball, bowling, squash, softball, cricket, volleyball, ping pong, handball, football, इतने सारे हैं। तो अगर आपको मान लो किसी को स्टार्ट करना हुआ तो आपको उसे स्टार्ट करने के लिए जाना है, उस पर टैप करना है। जैसे मान लो वॉकिंग करना है तो वॉकिंग पे टैप करिए, आप यहाँ पे अपना गोल भी सिलेक्ट कर सकते हो। तो ये रहा गोल, कितने टाइम तक करना है, कितने कैलोरी बर्न होने तक करना है, कितना डिस्टेंस कवर होने तक करना है, आप यहाँ पे गोल सेट करोगे। जब गोल आ जाएगा तब ऑटोमेटिक ये स्टॉप हो जाएगा। तो मुझे गोल सेट नहीं करना है, डायरेक्टली आप स्टार्ट करिए, गो करिए, जीपीएस ऑन हो जाएगा आपके फ़ोन में और फिर यहाँ पे ये स्टार्ट हो जाएगा। तो ऊपर में टाइम शो होता है, हार्ट रेट शो होता है, किलो कैलोरी कितनी बर्न हुई है वो शो होता है। फिर नीचे आप आओगे तो डिस्टेंस आपने कितना कवर किया है, इसके पहले आपका पेस कितना था, एवरेज पेस कितना है, अभी का पेस कितना है, कैडेंस, कैडेंस मतलब एक मिनट में आप कितने स्टेप्स चलते हो, आपने अब तक कितने स्टेप्स लिए हैं। इसके बाद जैसे आप स्वाइप करोगे तो आपको यहाँ पे मिलता है म्यूजिक का क्विक कंट्रोल। आप वर्कआउट करते करते म्यूजिक को आसानी से यहाँ से कंट्रोल कर सकते हो। और अगर आपको इसे एंड करना हुआ तो आपको इस बटन पे प्रेस करना है, लेकिन अगर आप एक मिनट से पहले एंड करोगे तो एक्टिविटी में ये शो नहीं करेगा, इसलिए एक मिनट के बाद स्टॉप कर सकते हो आप। इसे प्रेस कीजिए, स्टॉप कीजिए, एंड कीजिए और आप यहाँ पे देख सकते हो आपको यहाँ पे डिटेल मिल जाएगी। और आपने जो भी रिकॉर्ड किया होगा एक्टिविटी में आपको शो करेगा यहाँ पे एक्टिविटी रिकॉर्ड में, स्पोर्ट रिकॉर्ड में। तो आपने वॉकिंग किया है, आउटडोर रनिंग किया है, और आपको अगर किसी को देखना हुआ डिटेल में तो उस पर टैप कीजिए और आप यहाँ पे उसकी डिटेल चेक कर सकते हो। फिर आगे है वेदर का ऑप्शन, तो यहाँ पे आपको वेदर शो करेगा। इसमें अभी का वेदर और आज का मिनिमम मैक्सिमम शो करता है। स्वाइप अप करोगे तो यहाँ पे आज का और अगले चार दिन का, मतलब टोटल पाँच दिन का वेदर शो करेगा मिनिमम मैक्सिमम के साथ। फिर आगे है म्यूजिक कंट्रोल जो हम देख चुके हैं, ब्रीदिंग एक्सरसाइज यहाँ से भी आप स्टार्ट कर सकते हो। रिमाइंडर्स जो हमने ऐड किए थे वो यहाँ पे शो करेंगे, बर्थडे के लिए, मीटिंग के लिए, और ये कब होगा आपको टाइम शो करेगा। अगर आपको लगता है कि रिमाइंडर कोई खत्म हो चुका है तो इस पर टैप कीजिए, वो यहाँ से निकल जाएगा, ठीक है। फिर आगे है फ्लैश लाइट का ऑप्शन, तो आप यहाँ से भी फ्लैश लाइट को ऑन कर सकते हो। और फिर उसके बाद है वॉच फेसेस, आप वॉच फेस को यहाँ से भी चेंज कर सकते हो इस तरीके से। दोस्तों तो ये थे वो फीचर्स और सेटिंग्स जो आपको मिल जाती है इस वॉच में। अब हम बात करते हैं इसके Review की। दोस्तों आपने 2000 के प्राइस पॉइंट में कई सारी वॉच को देखा होगा, यूज़ भी किया होगा, लेकिन उसमें क्या होता है, एक तो उनकी डिज़ाइन अच्छी होती नहीं है, ब्राइटनेस डल होता है, इसके अलावा फीचर्स की कमी होती है। लेकिन इसमें ऐसा नहीं है, इसमें डिज़ाइन भी काफ़ी बढ़िया है। हालांकि बिल्ड क्वालिटी प्लास्टिक की, लेकिन इसका जो लुक है वो डिज़ाइन है काफ़ी बढ़िया लगा मुझे। फ्लैट एज डिज़ाइन है जो काफ़ी अच्छा लगता है दिखने में, और इसमें फीचर्स की कोई भी कमी नहीं है। फीचर्स इसमें सारे दिए गए हैं जो एक स्मार्ट वॉच में होने चाहिए, मतलब फाइंड माई फ़ोन है, क्विक रिप्लाई है, वर्ल्ड क्लॉक है, रिमाइंडर्स है, सब कुछ है। और इसके ऊपर से ये I P sixty eight भी है, सेंसर्स भी है, एस पी ओ टू है, हार्ट रेट है, टेम्परेचर सेंसर भी है, और आप स्ट्रेस भी Measure कर सकते हो। इसके अलावा आप वॉच से ही अपने कॉल को साइलेंट कर सकते हो, क्विक रिप्लाई सेंड कर सकते हो। बस एक ही कमी है इसमें कि जब भी कोई ऐप से नोटिफिकेशन आती है डिस्प्ले इसका ऑन होता नहीं है। हालांकि एसएमएस जब आएगा डिस्प्ले ऑन होता है, लेकिन अगर व्हाट्सएप या टेलीग्राम या जीमेल से अगर कोई नोटिफिकेशन आती है डिस्प्ले इसका ऑन होता नहीं है। बाकी सब कुछ इसमें परफेक्ट है। तो मेरे हिसाब से ये एक कंप्लीट पैकेज है। अगर मुझे किसी को गिफ्ट करना हुआ एक वॉच 2000 के प्राइस पॉइंट में, तो मैं डेफिनेटली सबसे पहले इसे चूज़ करूंगा।
दोस्तों तो ये था noise colorfit caliber watch का फुल सेटअप विद रिव्यू। अगर आपका कोई भी सवाल हो तो आप हमें पूछ सकते हो। आप मुझे इंस्टाग्राम पे या फिर ट्विटर पे भी मैसेज कर सकते हो। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों।